अस्सलाम वालेकूम रहमत लौह वाइवागातू और कैसे हैं आप लोग जनाब रिक्टाब होंगे मैं दुआ करूं आप अच्छी बात यह है कि आज वहुत सारे जो हमें लोगों पास काम है भूद लोगों पर वहुत सारे लोग बेरुज़गार हैं बेरुज़गार होने क कि वज़ए भी है कई वज़ए उनके अंदर या तो वह मेहनती नहीं है या वह मेहनत करना ही नहीं चाहिए अब आप कहेंगे यह कैसे भाई पढ़लीकी इंजिनियर वगरा कुछ लोग बेरुज़़गार है मैं कहता है मैं इंडिया में कोई भी एक इंसान क्यों करहें विज़़़ है अब क्यों कहते है आप दो ल इत्याहुत। इसलिए आप बेरोजगार नहीं हो इस तरह देखा जाए इंडिया में कोई भी इंसान बेरोजगार नहीं है अब आप करोगे क्यों मुझे पता है क्या बेरोजगार नहीं हो आप काम नहीं करोगे क्यों क्यों कि मुझे बता है मेहनती नहीं हो आप बेरोजगार नहीं हो क्यों क्यों कि आप मेहनत करना ही नहीं चाहते हो आप बेरोजगार नहीं हो क्यों क्यों कि आपके पास काम बहुत हैं बहुत आते काम मर आप करना ही नहीं चाहते हैं आप बेरोज करना चाहते हो तो वरना जो मैं कह रहा हूं कि इंडिया में आज बेरुजगार नहीं है तो सच में वही होगा कोई बेरुजगार नहीं है अच्छा दूसरी बात इक महारास्टा से एक और यह उर्ण को चाहिए काम बच्चे वाली हो मुसलम दो शायत है कि पहली साथ है कि गरीब मुसल्मान हो बच्चे उनके घर में बच्चे ले के जाएं और वह उनके घर में ही रहना खाना पीना सोना अब बच्चों को भी वहीं पालन पुसन होना आग काम वगर भी करना एक काम तो वहाँ है जो बच्चे वाली चाहिए दूसरा काम है दिल्ली में है अखला के साइड में किसी घर में चाय रात दिन वहीं रहो मगर यहां बगर बच्चे वाली चाहिए मुसलिम हो या हिंदू हो को फरक नहीं पड़ेगा बगर बगर बच्चे वाली हो आप रोज आ सकते हैं काम करके तो वेरी गूट नहीं आ सकते रोज आना तो वहीं आप रहिए मुसल्मान का घर है यह दो काम है मारे पास और तो कलिए अगर आपकी दोनों काम पसंद आए या ज्यादा जानकारी चाहिए तो यह वाट्सप न बेज़ूंगा अगर उनको पसंद आया तो आपको वहां जाना है अगर पसंद ना आए तो कोई बात निया आप जैसे काम कर रहे हैं जहां कर रहे हैं इसके अलावा हम सभी धर्म सभी विरादरी की रिष्टे की जानकारी देता हूं नहीं दिल्ली में बैठावा हूं मैं यहीं जानकारी देता हूं वर्ट सब्सक्राइब और जाना चार्मीन करना सब काम आपका है हम सिर्फ बता देंगे फलाव में फला शहर में फला जगह में इस तरह कर रिष्टा है आप जाओ और देखो पसंद आयत करो ना पसंद ना मगर इस काम को लोग सब कोई नहीं करत तो वह वैसे छोड़ दिया जब आप नहीं जा सकते तो क्या फाइदा मैं का अखवार वाले को आप कहते हो तुने डाला है मुझे उसके घर ले चलो नहीं न है हां मेरी जबीरो वाले यह काम कर सकते कैसे पैसे देदो उनको और ऑफिस में बला लेंगे दोनों पार्टी को कर लो दिल्ली आजाओ दोनों तरफ से आजाओ और मैं भी महां मिल लूँगा दोनों पार्टी भी आजाओ बात्चित करो समझो और आगे का काम करो मगर यहां पर एक कमी रह जाएंगी बाद में हमने नहीं कहना कि मेरा ऐसा वह ऐसा रिष्टा करा दिया क्योंकि अगले ब लोग चुछ होगे तो कमी निकलेगी जब आप ऐसकाश में पूछ हो गे उनके घर जाओगे तो कमी निकलेगी जिनके शादी हुई थी आने हैं लडाकू है यह नहीं नहीं चरीफ है जानकारी मिलती है आसपास पडोसी सबसे अच्छे पडोसी हो है जिसकी हाथों से पड़ोसी खुश नहीं है तो बाकी लोग क्या खुश होंगे इसलिए पड़ोसी से जरूर बता देंगे अगर रिश्टदारों में तालुकाद अच्छे होंगे तो रिश्टदारों से मौलम करके पता कर सकते हैं यहां से आपको पता चल जाएगा कि किस तरह का नमबर तीन में फाने के जर्ये करवाएंगे यहां सब पता जलगा अगर लडाकूर केस दो होगा था सब पता हुरू को फिर आगे के काम शुरू हो जाएंगा अब द्रेक्सन के प्रोडेक्ट है यह हेल्थ प्रोटेक्ट है यह साथ में बिजनिस परफस पर ज्यादा है मतलब अगर आपको काम चाहिए अगर आप बहरुजगार हो प्रेक्शन कंपनी में आपके अपना काम खुल सकते हो जितना पैसा लगाओ उसी साथ प्रॉफिट जितने लोगों को आप काम में लाओ ल सब्सक्राइब लिखना कि मुझे रिष्टा चाहिए या मैं काम वाली हूं मुझे घर में काम करने वाल काम चाहिए अब लिखेंगे तो सी साथ में आपके जवाब लोग क्या करते हैं सीथे सीथे कॉल लगा देता है तो कॉल अगर आप लगाएं तो सुबह से लेके कम करता है कि फिरेंटी चलाया आता हूं अहँ बात नहीं कर सकता हूं नौज शाणे नौग बज़े जूड़े आप कॉल करने एक आत्मी के साथ बाता करने लग जाए और मैसेज में एक साथ चार-फांस लोगों से मेसेज कर रहा हूं कभी इसको जवाब देने में पांस सेकंड लगता है आप समझ सकते हो कि इसलिए आप बेतर यह है कि आप कॉल कीजिए मैसेज की जवाड़ सकते हैं और टेक्स मैसेज भी भेज़ सकते हो